टूडी ज मोटिवेशनल स्टोरी में आप सभी का फिर से स्वागत थे हैं और आज मैं फिर से आप सब के लिए ले के आई हूँ एक प्रेरख कहानी तो कहानी कुछ इस प्रकार से है एक गाउ में दो भाई रहते थे उनके बीच सहज बटवारा हुआ पर सोनी की एक अंगूठी को लेकर दोनों के बीच में बिवाद हो गया यानि कि बहस हो गई अब बहस बढ़ने पर दोनों भाई अपनी समस्या को लेकर एक संथ प्रविर् अपनी अंगूठी यहीं रख जाओ और कल आकर ले जाना उनके जाने के बार राजा ने शुनार को बुला कर उस अंगूठी की प्रतिलीपी तयार करने को कहा यानि कि वैसी ही एक और अंगूठी बनाने को कहा और उसका मुल्य स्वें के पास से चुका दिया दूसरे दिन दोनों भाईयों के लोटने पर उन्होंने एक-एक अंगूठी दोनों को दे दिया दोनों को यह लगा कि मात्र उसे के पास वह अंगूठी है इसलिए दोनों प्रशन होकर अपने अपने घरों को लोट गए तथा दोनों के मद्ध यानि कि दोनों के भी संबंध भी सुधर गये एक दिन आपसी चर्चा में सत्य पता चलने पर वे राजा के पास पहुँचे और उनसे ऐसा करने का कारण पूछा राजा बोले सोना तो तुच्छे चीजे है संबंधों का मुल अधिक है यानि कि सोना बहुत ही चोटी चीजे किसी भी रिष्टी संबंध के आगे उनमें कभी भी दूरी नहीं आनी चाहिए दोनों भायों ने आपसी बिवात को भुला दिया और अंगूठी का मुल राजा को चुका कर प्रेम पुर्वक जीवन में रहने लगे क्योंकि उन्हें पता चल चुका था कि कोई भी वस्तू संबंधों से ज़्यादा कीमती नहीं होती है संबंध मुल्यवान होते हैं तो फ्रेंट्स आज की स्टोरी आपको कैसी लगी ये एक लाइक एक कमेंट करके मुझे जरूर बताईएगा आज के लिए बस इतना ही मैं कल फिर आउंगी किसी नए कहानी के साथ तब तक के लिए बाइ बाइ फ्रेंट्स